नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में भारत की नागरिकता आर्टिकल पाँच से ग्यारह तक डिस्कस करेंगे। और आपके ये वीडियो नंबर चार है, इसका पहले Polity का तीन वीडियो अपलोड हो चुका है, जो नहीं देखे जाकर देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में वीडियो आपको मिल जाएंगे, ठीक है। और इसका अगर पीडीएफ चाहते हैं Telegram group join कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो सबसे पहले आइए देखते हैं जो भारत की नागरिकता है ये संविधान के किस भाग में उल्लेख है। तो जो भारत की नागरिकता है उसका उल्लेख संविधान के भाग दो में है, भाग दो में उसका उल्लेख किया गया है। और जो नागरिकता है संविधान के किस अनुच्छेद से किस अनुच्छेद तक है, तो अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक है, अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक है। और इसमें आपको याद रखना है कि जो भारत में नागरिकता है, जो नागरिकता का प्रावधान किया गया है, एकल नागरिकता का प्रावधान किया गया है। भारत में जो है एकल नागरिकता का प्रावधान किया गया है। और भारत में दो तरह के लोग आपके निवास करते हैं। भारत में जो है दो प्रकार के लोग निवास करते हैं, एक आपके नागरिक होते हैं, एक विदेशी होते हैं। जो विदेशी होते हैं उसमें भी आपके दो तरीके के होते हैं, एक होते हैं मित्र राष्ट्र के लोग होते हैं, एक आपके शत्रु राष्ट्र के लोग होते हैं। मित्र राष्ट्र किसे बोला जाता है? जिससे हमारा संबंध ठीक हो, ठीक है, जिससे हमारा संबंध ठीक हो उनके नागरिकों को बोला जाएगा मित्र राष्ट्र के नागरिक। अगर शत्रु नागरिक किसे बोला जाएगा, तो जिससे हमारा उस समय युद्ध चल रहा हो, जिससे हमारा युद्ध चल रहा है तो उसे हम बोलेंगे शत्रु नागरिक बोलेंगे, ठीक है, उसे हम शत्रु नागरिक बोलेंगे, समझ गए ना। जो नागरिकता है किस भाग में, संविधान के भाग दो में है पूछा जाता है, और किस आर्टिकल में पाँच से ग्यारह तक है। भारत में एकल नागरिकता का प्रावधान किया गया है, जबकि अमेरिका में जो है दोहरी नागरिकता है। दोहरी नागरिकता क्या होता है, तो जैसे कि आपके भारत में है, भारत में क्या है, स्टेट है ना, स्टेट और सेंटर है, तो अमेरिका में उसी प्रकार से स्टेट और सेंटर है। तो जो आपके अमेरिका है वहाँ पर स्टेट का भी कोई एक व्यक्ति है, कोई एक, एक व्यक्ति है, ए कोई एक व्यक्ति है, ठीक है, जो ए है कोई एक व्यक्ति है, तो ए जो है स्टेट का भी नागरिक नागरिकता मिला हुआ है और इसे जो है सेंटर का भी नागरिकता मिला हुआ है, तो इसे क्या बोलेंगे, दोहरी नागरिकता बोलेंगे। जबकि भारत में क्या है, भारत में आपके स्टेट और सेंटर दोनों का एक ही नागरिकता है, ठीक है, दोनों का एक ही नागरिकता है, एक ही कार्ड जारी किया जाता है कि आप भारत का सिर्फ नागरिक है, ये नहीं कि आप बिहार का नागरिक हैं, झारखंड का नागरिक हैं, ये बोला जाता है नहीं। आप क्या बोलते हैं कि हम भारत का नागरिक हैं। जबकि अमेरिका में होता है कि जो भी आपका उसका अलास्का प्रांत है तो बोलेगा हम अलास्का प्रांत का नागरिक हैं। अगर अगला जो आपके अमेरिका से बाहर निकल जाएगा वो नागरिक तो बोलेगा हम अमेरिका का नागरिक हैं, अगर अमेरिका में है तो बोलेगा हम अलास्का प्रांत का नागरिक हैं, समझे कि नहीं। और यहाँ पर समझ गए कि भारत में दो तरह के लोग रहते हैं, एक नागरिक और एक विदेशी। विदेशी में एक मित्र राष्ट्र के नागरिक है, एक शत्रु राष्ट्र के नागरिक है, ठीक है।
नेक्स्ट है कि नागरिकता से संबंधित महत्वपूर्ण पॉइंट को देख लीजिए। तो सबसे पहले अनुच्छेद पाँच के बारे में देखिए। इसमें क्या है, संविधान लागू होने के समय नागरिकता। जब संविधान लागू हुआ था छब्बीस जनवरी छब्बीस जनवरी 1950, तो उस समय नागरिक भारत का कौन-कौन होगा? तो उस समय जो भारत का नागरिक होगा, पहला पहला है कि यदि उसका जन्म भारत में हुआ है, किसी व्यक्ति का जन्म भारत में हुआ हो। दूसरा, उसके माता पिता में से किसी एक का जन्म भारत में हुआ हो, ठीक है, उसके कोई बच्चा है उसके माता पिता में से किसी एक का जन्म भारत में हुआ हो। तीसरा पॉइंट है, तीसरा पॉइंट है कि संविधान लागू होने के, संविधान कब लागू होता है? 26 जनवरी 1950। संविधान लागू होने के पाँच वर्ष पूर्व भारत में रह रहा हो तो अनुच्छेद पाँच के तहत भारत का नागरिक कहलाएगा। फिर से बोल देते हैं, अनुच्छेद पाँच, संविधान लागू होने के समय नागरिकता। संविधान कब लागू होता है? 26 जनवरी 1950, मतलब 26 जनवरी 1950 से भारत का कौन नागरिक होगा? तो जिसका जन्म भारत में हुआ हो या उसके माता पिता में से, माता पिता ध्यान रखिएगा, माता या पिता में से किसी एक का जन्म भारत में हुआ हो। दूसरा पॉइंट है। तीसरा पॉइंट है कि संविधान लागू होने के पाँच वर्ष पूर्व, संविधान जो ला-, से लागू हुआ छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से पाँच वर्ष पूर्व आपके हुए भारत में निवास कर रहा हो तो भारत का नागरिक कहलाएगा अनुच्छेद पाँच के तहत, ठीक है। उसके बाद है अनुच्छेद छः। अनुच्छेद छः क्या है? पाकिस्तान से भारत को प्रव्रजन करने वाले व्यक्तियों की नागरिकता। ये आपके भारत है, ये आपके पाकिस्तान है, इधर भी पाकिस्तान था, तो पाकिस्तान से जो भी व्यक्ति भारत आ गए कब? उन्नीस जुलाई, उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस तक उन्हें जो है अनुच्छेद छः के तहत भारत का नागरिक बना दिया जाएगा। लेकिन जो व्यक्ति, जो व्यक्ति आपके उन्नीस जुलाई, उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस से पहले भारत में नहीं आ सके, वो बाद में आपके भारत में आते हैं, तो उन्हें क्या करना होगा? उन्हें भारत में सबसे पहले आना होगा और अपना पंजीकरण कराना, रजिस्ट्रेशन कराना होगा और उसके बाद छः महीना भारत में रहना होगा, उसके बाद उन्हें भारत का नागरिकता दे दिया जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों पॉइंट किसमें? अनुच्छेद छः के तहत। अनुच्छेद सात में क्या है? तो अनुच्छेद सात में है कि पाकिस्तान को प्रव्रजन करने वाले व्यक्तियों की नागरिकता, पाकिस्तान को प्रव्रजन करने वाले व्यक्तियों की नागरिकता किस प्रकार से दिया जाएगा? तो सबसे पहले समझिए कि ये व्यक्ति था, ये भारत में रह रहा था, लेकिन जैसे ही पाकिस्तान एक नया देश बनता है ठीक है, पाकिस्तान एक नया देश बनता है तो ये पाकिस्तान चला जाता है। और कब चला जाता है? एक मार्च एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद। जब ये पाकिस्तान में व्यक्ति ए जाता है तो ये देखता है कि पाकिस्तान में तो बहुत दिक्कत है, तो फिर से ये व्यक्ति अपना बोरिया बिस्तर समेटता समेटता है और कहाँ आ जाता है? ये भारत आ जाता है। ये जो ए व्यक्ति है फिर से वापस भारत में आ जाता है। तो इसको भारत में नागरिकता किस प्रकार से दिया जाएगा? तो जो ए व्यक्ति है भारत में सबसे पहले वो क्या करेगा, जब आएगा तो पंजीकरण कराएगा। क्या करेगा? रजिस्ट्रेशन कराएगा कि हम भारत में इस तारीख से रह रहे हैं। उसके बाद उसको छः महीने का अंदर जो है, छः महीना में उसको, वो छः महीना जैसे कि जब पंजीकरण करा ले करा लेगा तो छः महीना उसको भारत में रहना होगा। छः महीना जो है उसको भारत में रहना होगा, फिर उसको जो है ऑटोमेटिक भारत का नागरिकता मिल जाएगा। समझे कि नहीं? अनुच्छेद सात क्या है। उसके बाद अनुच्छेद आठ क्या है? भारत के बाहर रहने वाले भारतीय उद्भव के कुछ व्यक्तियों की नागरिकता। जैसे कोई व्यक्ति मान लीजिए कि भारत और पाकिस्तान जब विभाजन नहीं हुआ था तो उस समय रह रहे थे, उसमें मतलब कि भारत एक ही था, भारत और पाकिस्तान, लेकिन भारत और पाकिस्तान का विभाजन हो गया, विभाजन हो गया तो उसके बाद जो व्यक्ति भारत से बाहर रह रहे हैं उनको नागरिकता कैसे मिलेगा? वो भारत के व्यक्ति थे। तो देखिए उसमें क्या हुआ कि अगर कोई व्यक्ति जिनके कोई ए व्यक्ति है, मान लीजिए अमेरिका में रह रहा है, ठीक है, अमेरिका में रह रहा है, लेकिन जो अमेरिका में रह रहा है उस व्यक्ति के माता पिता, दादा दादी, नाना नानी, अगर कोई भी अगर भारत में पैदा हुए हैं और भारत में रह रहे हैं तो जो अमेरिका में ए व्यक्ति रह रहा है, सिर्फ आपके जो अमेरिका में दूतावास है भारत का, वहाँ पर जाकर आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं कि हम फलाना देश का नागरिक हैं, हम भारत का नागरिक हैं, हम भारत का नागरिकता रहना चाहते हैं, तो उनको आराम से नागरिकता मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है उनको, मतलब कि उनको नागरिक मान लिया जाएगा। ठीक है, खाली सिर्फ पंजीकरण करा लेंगे कि हाँ हम भारत के नागरिक बनना चाह रहे हैं, हम पाकिस्तान में नहीं जाएंगे, समझे कि नहीं? तो ये भारत का नागरिक ये जो ए व्यक्ति है माने जाएंगे। तो अनुच्छेद आठ समझ गए। उसके बाद अनुच्छेद नौ में क्या है, तो विदेशी राज्य की नागरिकता ग्रहण करने पर भारतीय नागरिकता स्वतः समाप्त हो जाता है। कोई अगर व्यक्ति है, मान लीजिए कोई ए व्यक्ति है, ठीक है, ये पहले तो बोला कि हम भारत का नागरिक है, भारत का नागरिकता ग्रहण कर लेते हैं, ग्रहण कर लिया, लेकिन ये भारत से पूछे बिना जाता है अमेरिका में, यूएसए में जाता है और यूएसए का नागरिकता ले लेता है भारत को बिना बताए। लेकिन जैसे ही यूएसए का नागरिकता लेता है तो भारत को पता चल जाता है कि अच्छा जो ए व्यक्ति था यूएसए का नागरिक बन गया, तो ऑटोमेटिक जो इसका भारत का जो नागरिकता था समाप्त हो जाएगा। किस आर्टिकल के तहत? अनुच्छेद नौ के तहत, ठीक है, अनुच्छेद नौ के तहत। उसके बाद है कि अनुच्छेद ग्यारह में क्या है, तो भारत संसद को नागरिक के संबंध में विधि बनाने की शक्ति दी गई। अगर संसद चाहेगा तो कभी भी नागरिक के संबंध में विधि बना सकता है, ठीक है, ये लिखा गया है अनुच्छेद ग्यारह में। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर है, नेक्स्ट में है आपका कि जो अनुच्छेद आपको बताए हैं उसी अनुच्छेद के बारे में यहाँ पर लिखा गया है, ठीक है। उसके बाद अगला में है क्या कि संसद द्वारा नागरिकता के अधिकार का विधि द्वारा रेगुलेशन किया जाना उपबंधित है, तो अब देख चुके हैं अनुच्छेद ग्यारह के अंतर्गत है। उसके बाद है कि भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 पारित किया गया। तो आपको याद रखना है कि जो आपके भारतीय नागरिकता जो अधिनियम है ये कब पारित किया गया है? 1955 में। और किसके द्वारा पारित किया गया है? तो संसद के द्वारा पारित किया गया है। किसके द्वारा? संसद के द्वारा पारित किया गया है। अनुच्छेद 15, 16, 19, 29, 30 के तहत अधिकार किसे दिया जाता है? तो केवल भारत के नागरिक को। ध्यान रखिएगा, फिर से यहाँ पर लिखते हैं 15, 16, 19, 29 और 30। ये जो पार्ट पाँच आर्टिकल है, पाँच आर्टिकल के तहत जो है जो भी आपके अधिकार है केवल जो भारत के नागरिक है उनको ही दिया जाएगा। जो भी आपके अनुच्छेद आपके 15, 16, 19, 29, 30 में जो भी आपके अधिकार लिखा गया है केवल भारत के नागरिक को ही मिलेगा, कोई विदेशी नागरिक को नहीं मिलेगा। इस बात को ध्यान रखिएगा, केवल भारतीय नागरिक को मिलेगा। इसे नोट कीजिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट है कि भारत में जो है नागरिकता जन्म से या प्राकृतिक रूप से राष्ट्रपति की योग्यता रखते हैं। ध्यान रखिएगा, अगर भारत में कोई राष्ट्रपति बनना चाहता है तो जन्म से भी या प्राकृतिक रूप से भी आपके भारत की राष्ट्रपति बनने की योग्यता रखता है। जबकि केवल अमेरिका में क्या है कि जो भी व्यक्ति अगर अमेरिका में जन्म लेता है, अगर अमेरिका में जो व्यक्ति जन्म लेगा सिर्फ वही व्यक्ति आपके भारत अमेरिका का राष्ट्रपति बन सकता है। जबकि भारत में क्या है, कोई व्यक्ति अगर भारत में जन्म लेता है तो वो भी नागरिक बन सकता है। अगर कोई व्यक्ति भारत का नागरिकता लेता है वो भी आपके भारत का नागरिक बन सकता है। इस बात को ध्यान रखिएगा। लेकिन अमेरिका में क्या है कि सिर्फ जो व्यक्ति अगर अमेरिका में जन्म लेता है वही व्यक्ति अमेरिका का राष्ट्रपति बन सकता है और कोई भी व्यक्ति अमेरिका का राष्ट्रपति नहीं बन सकता है। यहाँ पर आप समझिए कि नेक्स्ट में कि दोहरी नागरिकता राज्यों के लिए पृथक नागरिक व्यवस्था को अपनाया गया है। इसमें आपको समझा चुके हैं कि जैसे कोई यूएसए का व्यक्ति है तो यूएसए में भी आपके स्टेट है और सेंटर है, तो कोई व्यक्ति जो है सबसे पहले वह स्टेट का नागरिक होता है, सबसे पहले जो है वह स्टेट का नागरिक होगा, उसके बाद उस सेंटर का नागरिक होगा। जब अमेरिका में रहेगा तो बोलेगा कि हम इस स्टेट का नागरिक हैं, जैसे ही अमेरिका से बाहर निकलेगा तो बोलेगा हम अमेरिका का नागरिक हैं। जबकि भारत में क्या है, भारत में कोई व्यक्ति अगर भारत है, भारत में भी क्या है, स्टेट है और सेंटर है, तो जो आपके भारत के व्यक्ति हैं वो अगर स्टेट में रहे चाहे सेंटर में रहे उसे सिर्फ भारत का ही नागरिकता दिया जाता है। वो कोई भी व्यक्ति नहीं बोलेगा कि हम फलना जो राज्य का नागरिक हैं, ठीक है, ये नहीं बोलेगा फलना राज्य का हमको नागरिक हैं, ये बोलेगा कि हाँ इस फलना राज्य में रहते हैं, फलना राज्य में हम रहते हैं लेकिन नागरिक भारत के हैं, समझे कि नहीं, इस बात को ध्यान रखिएगा। लेकिन अमेरिका में क्या होता है कि कोई व्यक्ति बोलेगा कि हम इस राज्य का नागरिक हैं, लेकिन भारत में क्या है कि नहीं हम इस राज्य में रहते हैं, नागरिक नहीं हैं, हम भारत का नागरिक हैं, ठीक है। इस बात को अंतर आप समझ लीजिएगा। जो दोहरी नागरिकता आपके अमेरिका में है और स्विट्जरलैंड का है, मतलब कि जो डबल नागरिकता होता है उसमें होता है कि स्टेट का भी नागरिकता दिया जाता है और सेंटर का भी नागरिकता दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि नागरिकों के लिए, नागरिकों के साथ विदेशियों को भी प्राप्त मूल अधिकार। तो जो नागरिक हैं उनको कौन कौन सा अधिकार दिया जाता था मूल अधिकार केवल आपको याद है, आधा लोग को देखिए पंद्रह था, यहाँ लिख देते हैं, सोलह था, उन्नीस था और उनतीस था और तीस था। ये जो पाँच है केवल जो भारत के नागरिक हैं उन्हीं को ये अधिकार दिया जाएगा, जबकि भारत के नागरिक और विदेशी दोनों को कौन कौन सा अधिकार दिया जाएगा? तो अनुच्छेद चौदह के तहत जो भी अधिकार दिया गया है, अनुच्छेद बीस के तहत जो भी अधिकार दिया गया है, अनुच्छेद इक्कीस के तहत, अनुच्छेद इक्कीस का, अनुच्छेद बाईस, अनुच्छेद तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस और अट्ठाईस, ये आपके भारत और विदेशी दोनों नागरिकों को मिलेगा, जबकि पांच अधिकार केवल भारत के नागरिक को ही मिलेगा। इस बात को ध्यान रखिए, नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में पांच आर्टिकल पूछा जाता है आपसे, ठीक है। इसको आप लोग इस तरीके से याद रख सकते हैं, क्या है पंद्रह और सोलह दो लगातार क्रम में है ना, उसके बाद उन्नीस है, उसके बाद इसके बाद दस जोड़ दीजिए उनतीस है, और उसके बाद तीस है, तो आज तो ही जाएगा आपको, ठीक है। उसके बाद देखिए मूल अधिकार कितने प्रकार के हैं, नोट कर लीजिएगा। मूल अधिकार छः प्रकार के हैं, बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, आप लोग सात प्रकार के मार के आ जाते हैं। तो जो मूल अधिकार है छः प्रकार के हैं, कौन कौन मूल अधिकार है? तो समता का अधिकार है, अनुच्छेद चौदह से अठारह है। उसके बाद है स्वतंत्रता का अधिकार उन्नीस से बाईस है। शोषण के विरुद्ध अधिकार तेईस से चौबीस है, इसके बारे में डिटेल्स अगले वीडियो में जो हम लोग इसके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। उसके बाद है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार पच्चीस से अट्ठाईस। उसके बाद है संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार तो उनतीस से तीस है। और संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो है आर्टिकल बत्तीस में है, ठीक है, आर्टिकल बत्तीस में है। उसके बाद नेक्स्ट है कि संसद नए राज्यों का निर्माण कर सकती है। जो संसद है नए राज्य का निर्माण कर सकती है किसके माध्यम से? तो साधारण बहुमत के माध्यम से जो है संसद नए राज्य का निर्माण कर सकती है। उसके बाद नेक्स्ट है कि भारतीय संघ के अंतर्गत किसी राज्य को मिलाने का अधिकार किसे दिया गया है? तो संसद का अधिकार है। लेकिन इस बात को यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जो संसद है एक बार राज्यों से पूछेगा, ये संसद जो है एक बार राज्य से पूछेगा कि आपके जो हम राज्य की सीमा बदल रहे हैं, आप राजी हैं? तो इसमें इस बात को आपको ध्यान रखना कि अगर राज्य कुछ नहीं भी बोलेगा तो मान लिया जाएगा कि राज राजी है, क्योंकि पावर किसके पास है? संसद के पास है। किसी मान लीजिए बिहार है तो अगर संसद चाहेगा तो बिहार के ये इलाका काट के उत्तर प्रदेश को दे देगा, ये तो फिर बिहार के इलाका काट देगा, उत्तर प्रदेश का ये इलाका काट के एक नया स्टेट बना देगा। ये सारा किसके पास पावर है? तो आपके पाव, जो पावर है संसद के पास में से, नोट कर लीजिएगा, पूछा जाता है। उसके बाद देखिए लोकसभा में जो है, लोकसभा में संघ राज्य क्षेत्रों के लिए आरक्षित सीटों की संख्या कितनी है? जो लोकसभा में आपके यूनियन टेरिटरी है उसके लिए कितने सीट आरक्षित है? तो बीस सीट आरक्षित है, नोट कर लीजिएगा। उसके बाद है कि नेक्स्ट है कि राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश पर जो है एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को बनाए गए राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्रों की संख्या कितनी थी, ये पूछा जाता है बहुत एग्जाम में। तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को बनाए गए राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्रों की उसमें जो संख्या थी उसमें आपके चौदह राज्य थे और छः संघ राज्य क्षेत्र थे, मतलब कि केंद्र शासित प्रदेश थे। वर्तमान में कितने राज्य हैं? वर्तमान में अट्ठाईस राज्य हैं और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है इसी में आगे, भारत में नागरिक नागरिकता से संबंधित कानून बना सकती है। तो जो भारत में नागरिकता से संबंधित कोई भी कानून कौन बना सकता है? संसद या विधानसभा। आपको याद रखना है भारत में जो है Citizenship से संबंधित कोई भी जो कानून बनाने का पावर किसे दिया गया है? तो ये दिया गया आपके संसद को दिया गया है। किसे दिया गया है? संसद को दिया गया है, ना कि विधानसभा को। नोट कीजिएगा, विधानसभा को नहीं दिया गया है, विधानसभा को नहीं दिया गया है, ओनली फॉर संसद को दिया गया है। उसके बाद नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान में जो है नागरिकता का उल्लेख किया गया है। तो भारतीय संविधान में जो नागरिकता का उल्लेख देख चुके हैं कि भाग संविधान के भाग टू में और किस आर्टिकल से किस आर्टिकल तक किया गया है, तो आर्टिकल पाँच से ग्यारह के बीच में किया गया है। भारतीय संविधान जो है नागरिकता प्रदान करता है तो एकल नागरिकता प्रदान करता है, जबकि यूएसए वाला दोहरी, यहाँ पर लिखा भी गया है। उसके बाद नेक्स्ट है कि भारतीय नागरिकता अधिनियम उन्नीस सौ पचपन के अनुसार पंजीकरण द्वारा भारतीय नागरिकता प्राप्त करने के लिए जो है भारतीय मूल के व्यक्ति को भारत में व्यतीत करना होगा कितने, तो सात वर्ष आपके व्यतीत करना होगा, भारत में सात वर्ष रहना होगा। उसके बाद नेक्स्ट है कि भारतीय नागरिकता का आधार क्या है। कोई व्यक्ति अगर भारत का नागरिक माना जाएगा तो कैसे माना जाएगा? जन्म के आधार पर देख चुके हैं, वंश परंपरा के आधार पर, ठीक है, पंजीकरण के द्वारा भारत का नागरिक बन सकता है, देशीकरण के द्वारा भारत का नागरिक बन सकता है। उसके बाद अर्जित भूमि के समामेलन, अगर मान लीजिए जैसे कि सिक्किम भारत का पार्ट नहीं था, लेकिन सिक्किम को भारत जो है क्या क्या एक्वायर कर लिया, सिक्किम है उससे भारत का पार्ट बना लिया, तो क्या हो गया, वो जिस दिन से पार्ट बना भारत का, जो भी वहाँ के सिक्किम के नागरिक थे भारत के नागरिक कहे जाएंगे। तो अर्जित भूमि के समामेलन से आपके जो भी राज्य या जो क्षेत्र आपके भारत में आता है उस क्षेत्र पर रहने वाले लोग आपके भारत के नागरिक कहलाएंगे। तो इसे नोट कर लीजिएगा पांच प्रकार से, जन्म से, वंश परंपरा से, पंजीकरण से, देशीयकरण से और अर्जित भूमि के समामेलन से जो है भारतीय नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं, भारत का नागरिकता उनको मिल सकता है। नेक्स्ट है कि भारतीय नागरिकता का अंत या लोप। पहला है कि नागरिकता त्यागने पर कोई व्यक्ति स्वयं ही भारत का नागरिकता त्याग दे तो। दूसरा पॉइंट है कि सरकार द्वारा वंचित करने पर, इसमें नोट कीजिएगा। पहला पॉइंट है कि अगर कोई व्यक्ति है, कोई व्यक्ति है भारत में जो है भारत का नागरिकता फर्जी तरीके से ले लेता है तो सरकार उसकी नागरिकता को समाप्त कर देगी।
दूसरा पॉइंट है कि यदि नागरिक ने संविधान के प्रति अनादर किया है, कोई व्यक्ति भारत का नागरिक बनता है और हमारे संविधान का अपमान करता है तो उससे हम नागरिकता छीन सकते हैं। तीसरा है कि यदि कोई व्यक्ति है, जब युद्ध हो रहा था तो जिस भी देश से युद्ध हो रहा, मान लीजिए चाइना से युद्ध हो रहा था, तो कोई व्यक्ति जो भारत का नागरिक बना है वो चाइना का हेल्प कर रहा है तो भारत सरकार उस व्यक्ति से नागरिकता छीन सकती है, उसे कैद में डाल सकती है। चौथा पॉइंट है, ठीक है, चौथा पॉइंट है कि कोई व्यक्ति भारत का नागरिक बनता है, वो पाँच साल पाँच साल आपके भारत में रहता है, ठीक है, लेकिन पाँच साल में वो दो साल आपके जेल में रहता है, दो वर्ष अगर वो जेल में रहता है तो उस व्यक्ति से भी भारत सरकार नागरिकता छीन सकती है, ठीक है। उसके बाद है कि लास्ट पॉइंट है, पाँचवा पॉइंट है ना, हाँ पाँचवा पॉइंट है कि कोई भी आपके समान नागरिक जो है लगातार भारत से सात वर्षों तक भारत से बाहर रहता है, भारत सरकार को कोई सूचना नहीं देता है, तो उस भी व्यक्ति को नागरिकता समाप्त कर दी जाएगी, उस भी व्यक्ति की नागरिकता क्या कर दी जाएगी, समाप्त कर दी जाएगी, ठीक है। इतना आपको याद रखना है। नेक्स्ट है कि नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019, इसे ध्यान से समझिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले समझिए कि नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 लागू कब होता है, तो 10 जनवरी 2020 को लागू होता है। कब लागू होता है? 10 जनवरी 2020 को लागू हो जाता है नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019। इसके तहत किसे नागरिक नागरिकता दिया गया है? तो अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के अल्पसंख्यक समुदाय को। जो अल्प अल्पसंख्यक समुदाय कौन है? तो हिंदू हैं, सिख हैं, बौद्ध हैं, जैन हैं, पारसी हैं, ईसाई हैं। ये सारे समुदाय के लोग अगर भारत में 31 दिसंबर 2014 तक, 31 दिसंबर 2014 तक अगर भारत में आ गए हैं तो उनको भारत का नागरिकता दे दिया जाएगा नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 के तहत। इस बात को समझ गए ना? फिर से बोल देते हैं, नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 के तहत नागरिक किसे माना जाएगा? किसे माना जाएगा? तो अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के जो अल्पसंख्यक समुदाय के लोग हैं, अल्पसंख्यक समुदाय में कौन कौन आते हैं? हिंदू, सिख, मुस्लिम छोड़ के, ठीक है। तो हिंदू आते हैं, सिख आते हैं, बौद्ध आते हैं, जैन, पारसी और ईसाई आते हैं। इन सभी अल्पसंख्यक समुदाय के व्यक्ति जो 31 दिसंबर 2014 तक भारत में आ गए हैं, उन्हें भारत का नागरिकता नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 के तहत दे दिया जाएगा। अगर कोई व्यक्ति जो है क्यों ना अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश का हो, अगर वो एक जनवरी एक जनवरी 2015 को आता है तो उसे भारत की नागरिकता नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 के तहत नहीं दी जाएगी। इस बात को समझ गए ना। और जो भी व्यक्ति 31 दिसंबर या 31 दिसंबर के पहले तक आपके भारत में आ गए थे, जो अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के अल्पसंख्यक थे, तो उनको भारत की नागरिकता दे दी जाएगी। इतना आपको याद रखना है। लागू कब हुआ था? 10 जनवरी 2020 को लागू हुआ था। उसके बाद यहाँ कुछ फंडामेंटल राइट के बारे में लिखा गया है, तो देख लीजिए। लिखा गया कि अनुच्छेद 21 का के तहत शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार बनाया गया। तो नोट कीजिएगा, छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा प्रेस की स्वतंत्रता अंतर्निहित है। जो प्रेस की स्वतंत्रता अंतर्निहित है, संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक का में अंतर्निहित है। मेनका गांधी जो केस है ये कब हुआ था? 1978 में। और किस अनुच्छेद के तहत? तो अनुच्छेद 21 के अंतर्गत जो है प्रदत्त मूल अधिकारों के विस्तार को लेकर ये केस था। सिखों द्वारा कृपाल धारण करने का धार्मिक स्वतंत्रता का अंग माना गया अनुच्छेद 25 के अंतर्गत। और मौलिक अधिकारों का संरक्षक कौन माना जाता है? तो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। और देखिए जो आगे जो अगला वीडियो आएगा फंडामेंटल राइट, वहाँ पर आपकी डिटेल से सब कुछ सारा कुछ को देखेंगे हम लोग, लेकिन यहाँ पर हल्का फुल्का यहाँ पर देख लिए जो क्वेश्चन पूछा जाता है वहाँ पर आपको लिख दिया गया है। तो आपको वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.